नमस्कार साथियों, मैं हूं अविनाश शर्मा, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel positive builders में। साथियों, 2022 में अगर आप घर बनाना चाहते हैं तो आपका कितना खर्चा आएगा उसके बारे में आज की पूरी वीडियो है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप जो है अगर घर का काम जो है वो Labour Rate में कॉन्ट्रैक्टर को देंगे तो आजकल जो रेट चले हुए हैं, जो 2022 में रेट चले हुए हैं वो क्या है और उस रेट में कॉन्ट्रैक्टर आपको कौन-कौन से काम जो है वो करके देगा। इसी के साथ अगर आप काम जो है वो कॉन्ट्रैक्टर को विद मटेरियल देना चाहते हैं तो उस रेट में कॉन्ट्रैक्टर जो है वो आपके घर में कौन-कौन से काम करके देगा, उसके बारे में जो है वो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसीलिए आप इस वीडियो को जो है वो अंत तक ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। साथियों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हमने क्या किया है कि कंस्ट्रक्शन को तीन कैटेगरी में बांटा है, A class construction, B class construction और सी क्लास कंस्ट्रक्शन। और अब आपके मन में ये सवाल होगा कि ये A class, B class, C class construction क्या है, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आप जो है वो ऐसा घर बनाना चाहते हैं जो लग्जरी हो या फिर विला की तरह लगे, तो उसकी जो cost है पर स्क्वायर फीट जो cost है वो अलग होगी। अगर आप जो है वो आरसीसी स्ट्रक्चर में घर बनाना चाहते हैं, जैसे कि डुप्लेक्स हाउस बनाना चाहते हैं, तो उसकी construction cost जो है वो पर स्क्वायर फीट अलग होगी। और अगर आप नॉर्मल हाउस बनाना चाहते हो, जैसे कि लोड वेयरिंग हाउसेज जो होते थे पहले जो बनते थे, उसमें सिर्फ ईंटों की चिनाई की जाती थी, ब्रिक मशीनरी की जाती थी और उसके ऊपर स्लैब की कास्टिंग करके घर बनाए जाते थे, तो उसकी construction cost जो है वो अलग होगी। तो इसीलिए जो है वो हमने कंस्ट्रक्शन को तीन कैटेगरी में बांटा है, A class, B class, C class. सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Labour Rate के बारे में। देखिए, Labour Rate जो है वो क्या रहेंगे। ए क्लास की कंस्ट्रक्शन अगर आप करवाना चाहते हैं तो आपको Labour Rate जो है वो 300 से 500 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जो है वो Labour Rate आपके रहने वाले हैं, अगर आप जो है वो ए क्लास की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं। Labour Rate की बात हो रही है, विद मटेरियल रेट के बारे में जो है वो मैं आगे बताऊंगा, तो अभी मैं Labour Rate के बारे में बता रहा हूँ। बी क्लास की अगर आप कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो आपके रेट रहेंगे 200 रुपये से लेकर 250 रुपये पर स्क्वायर फीट। और आप सी क्लास की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो आपका पर स्क्वायर फीट रेट जो है वो 150 से 170 रुपये रहेगा। तो आप समझ गए होंगे कि Labour Rate जो है वो आपके घर में क्या रहने वाला है अगर आप जो है वो A class, B class, C class construction करवाएंगे। तो ये था Labour Rate के बारे में। और आपको कॉन्ट्रैक्टर जो है वो Labour Rate में कौन-कौन से काम करके देगा उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगा, तो वीडियो पर जो है वो बने रहें।
तो लेबर रेट में जो है वो कॉन्ट्रैक्टर आपको कौन-कौन से काम करके देगा। देखिए फाउंडेशन का जितना भी काम है, अगर आपका प्लॉट जो है वो समतल है, उसमें जो भी एक्सकावेशन खुदाई होगी वो सारा कॉन्ट्रैक्टर काम कर करके देगा फाउंडेशन बनाने तक। इसी के साथ जो है फाउंडेशन के बाद जो प्लिंथ बीम बनेगी वो भी कॉन्ट्रैक्टर बना के देगा। उसमें जो है पीसीसी flooring होगी, आपकी कॉलम की कास्टिंग जो होगी, बीम स्लैब की कास्टिंग, आपकी रीइंफोर्समेंट का जितना काम होगा, स्टेयरकेस का जितना काम होगा, वो सारा का सारा जो है वो कॉन्ट्रैक्टर आपको करके देगा इस रेट में। इसी के साथ एक महत्वपूर्ण बात जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए क्योरिंग भी इसमें जो है वो कॉन्ट्रैक्टर करके देगा। और इस वीडियो में आपको एक महत्वपूर्ण बात और बता दूँ, देखिए हर एक एरिया में जो है वो लेबर रेट या फिर कॉन्ट्रैक्टर का रेट जो है वो अलग होता है। ऐसा इसीलिए देखिए दोस्तों, जो मैं आपको रेट बता रहा हूँ उससे ज़्यादा नहीं होगा, उससे कम ही होगा, जिसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है। तो आप डायरेक्ट जो है वो ऐसा ना कहें कि आप हमें घर का काम जो है वो 200 square feet में, 250 square feet में, 300-500 square feet में करके दें। उससे पहले आप जो है इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लें। देखिए मान लीजिए आप हिली एरिया में कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन के ज़्यादा खर्चे होते हैं और वहाँ पर आप ऐसा ना सोचें कि हम मटेरियल दे रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्टर की क्या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस वहाँ पर रहेंगे, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए आप मान लीजिए मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ और मुझे शटरिंग लेके जानी है। हिली एरिया में क्या होता है कि रोड जो है और आपका घर जो है उसके बीच में डिस्टेंस ज़्यादा होता है, या फिर वहाँ पर जो है सामान ले जाने में दिक्कत आती है क्योंकि रोड नैरो रोड होते हैं और उसमें जो है बड़ी गाड़ियाँ नहीं जाती, तो छोटी गाड़ियों में सामान ले लेके जाना पड़ता है जिसमें जो है वो cost ज़्यादा आती है। तो उसमें क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्टर हिली एरिया में जो है वो अलग रेट बताते हैं और प्लेन एरिया में जो है वो अलग रेट बताते हैं। तो इसीलिए जो है वो ये रेट थोड़े से कम हो सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं हो सकते क्योंकि मैक्सिमम जो रेट रहता है वो यही रहता है, इससे ज़्यादा नहीं होता। और इसी के साथ जो है वो अगर प्लेन एरिया होगा उसमें मान लीजिए आपको जो है वो रेट हिली एरिया का ही बता दिया हो, लेकिन उसमें जो है वो प्लास्टर का काम भी कॉन्ट्रैक्टर करके देता है। तो आप जो है वो ध्यान से कॉन्ट्रैक्टर के साथ जो है वो बैठ के बात कर लीजिए, फाइनल कर लीजिए कि आपको कॉन्ट्रैक्टर जो है वो लेबर रेट में क्या-क्या काम करके देने वाला है। तो लेबर रेट की यहाँ पर बात पूरी हुई। अब मैं आपको बताऊंगा विद मटेरियल अगर आप अपने घर का काम देने वाले हैं तो उसमें जो है वो आपका क्या खर्चा आएगा और क्या रेट रहेंगे। विद मटेरियल रेट की बात करें तो देखिए ए क्लास की कंस्ट्रक्शन में जो आपका विद मटेरियल रेट रहता है वो रहता है बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये पर square feet. अगर आप जो है वो बी क्लास की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो आपका रेट जो है वो रहेगा एक हज़ार रुपये से लेकर बारह सौ रुपये पर square feet. और जैसा कि मैंने आपको बताया कि बी क्लास की कैटेगरी में कौन से घर आएंगे, आरसीसी स्ट्रक्चर जो होगा, और आपके डुप्लेक्स हाउस जो है वो बी क्लास की कैटेगरी में आएंगे। और सी क्लास की कंस्ट्रक्शन अगर आप करवाना चाहते हैं तो विद मटेरियल आपके construction cost जो है वो कितनी आएगी, तो सात सौ रुपये से लेकर नौ सौ रुपये जो है वो पर स्क्वायर फीट, और आपके एरिया के हिसाब से वहाँ जो रेट है वो ऊपर नीचे हो सकते हैं, इसीलिए हमने जो रेट है वो सात सौ से नौ सौ या फिर उसमें सौ से दो सौ रुपये का डिफरेंस जो है वो रखा हुआ है, क्योंकि हिली एरिया में रेट जो है वो ज़्यादा होते हैं और प्लेन एरिया में जो है वो रेट जो है वो कम होते हैं। तो इसीलिए जो है वो ये छोटा सा डिफरेंस है, इससे ऊपर और से नीचे नहीं होगा रेट। तो आपको जो है वो विद मटेरियल अगर आप काम देना है आपको, तो आपको जो है वो कॉन्ट्रैक्टर इतने रुपए पर स्क्वायर फीट जो है वो चार्ज करने वाला है। और इसमें मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, देखिए यहाँ पर बीम्स को लेकर कोई भी कंफ्यूजन आप ना रखें। देखिए बीम्स जो हैं यहाँ पर नहीं मापे जाते, सिर्फ फ्लैट सरफेस जो होगा, जो स्लैब का फ्लैट सरफेस होगा उसी उसे ही मापा जाएगा। और बिल्डअप एरिया जो होता है आपके घर का, तो उसे आप किस प्रकार से जो है वो स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करेंगे या फिर कैसे आप स्क्वायर फीट निकालेंगे उसके बारे में भी आपको एक बार बता देता हूँ, ताकि बाद में आपको किसी भी तरह की कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो। मान लीजिए आपके घर की लंबाई या फिर चौड़ाई जो है वो 25 बाई 40 फीट का आपका प्लॉट है जिसमें कंस्ट्रक्शन होने वाली है, जो बिल्टअप एरिया है जिसमें घर बनेगा, तो 25 इंटू फोर्टी करेंगे, 25 गुना 40 करेंगे तो आपका जो स्क्वायर फीट बनता है वो बनता है 1000 स्क्वायर फीट। और मान लीजिए आपको कॉन्ट्रैक्टर ने जो रेट बताया, जो लेबर रेट बताया, वो बताया है दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। तो आप क्या करेंगे, 1000 स्क्वायर फीट जो आपका एरिया है, 1000 को आप जो है वो दो सौ रुपये से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके जो रुपए निकल कर आएंगे वो आएंगे 2 लाख रुपए। इससे ये पता चलता है कि 1000 स्क्वायर फीट घर बनाने के लिए जो है वो दो सौ रुपये जो है वो पर स्क्वायर फीट अगर रेट होगा तो 2 लाख रुपए जो है वो आपके खर्च होने वाले हैं। और एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि देखिए कॉन्ट्रैक्टर इसमें कौन-कौन से काम करेगा। फाउंडेशन का सारा काम होगा, अगर आपका प्लॉट समतल है उसमें जो भी फुटिंग वगैरह का काम होगा, पीसीसी flooring का काम होगा, column, beam, slab, brick masonry, staircase, reinforcement का, शटरिंग का जो भी मटेरियल, शटरिंग का मटेरियल जो है वो कॉन्ट्रैक्टर का होगा। जो भी ये काम होंगे वो सारे के सारे जो है वो कॉन्ट्रैक्टर आपको दिख करके देगा। इसी के साथ क्योरिंग जो है वो भी कॉन्ट्रैक्टर करके देगा लेबर रेट में। और विद मटेरियल में जो है मटेरियल सारा का सारा जो है वो कॉन्ट्रैक्टर का रहेगा, आपका कुछ भी नहीं उसमें आपको देना है। सिर्फ आपको जो है वो जितना आपको पर स्क्वायर फीट चार्ज किए गए हैं उतने पैसे कॉन्ट्रैक्टर को कंस्ट्रक्शन के दौरान और कंस्ट्रक्शन के बाद जो है वो देने हैं। तो आप समझ गए होंगे कि लेबर रेट जो है वो क्या रहता है और कॉन्ट्रैक्टर का विद मटेरियल रेट जो है वो क्या रहते हैं। अगर आप जो है वो A class, B class, C class की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो अलग-अलग रेट रहेंगे, वो मैंने आपको पहले बता दिया, आपने ध्यान से देख लिया। इसी के साथ जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ।
जो मैंने आपको रेट बताया उसमें जो है वो ना ही बाउंड्री वॉल आएगी, ना ही पैरापेट वॉल आएगी और ना ही कंपाउंड वॉल आएगी और ना ही बाहर का कोई काम होगा। जैसे कि मान लीजिए जिस एरिया में आपका घर बन रहा है वो घर का सारा काम होगा, लेकिन आप बोलेंगे कॉन्ट्रैक्टर को कि आप जो है वो बाहर, घर के बाहर जो है वो कुछ एरिया है वहाँ पर आप flooring करके दें, वहाँ पे आप टाइल वर्क करके दें या फिर कुछ भी काम करके दें, तो वो कोई भी काम कॉन्ट्रैक्टर नहीं करने वाला है। कॉन्ट्रैक्टर सिर्फ आपको स्ट्रक्चर बना के देगा और प्लास्टर की आप बात जो है वो कंफर्म कर लीजिएगा कॉन्ट्रैक्टर से कि इस रेट में जो है वो प्लास्टर का काम जो है वो होगा या फिर नहीं, क्योंकि बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर जो हैं वो प्लास्टर का काम करके नहीं देते। अगर देते हैं तो उसमें जो है वो कॉन्ट्रैक्टर आपके स्क्वायर फीट में जो है वो 40 से 50 रुपये या फिर 60 रुपये 70 रुपये जो है वो बढ़ाकर बताएगा रेट, उसमें फिर वो आपको प्लास्टर का काम करके भी देगा। तो ये सारी टर्म्स जो हैं, ये सारी बातें जो हैं वो पहले ही क्लियर कर लें ताकि इन फ्यूचर जो है या फिर कंस्ट्रक्शन के बाद जो है वो कॉन्ट्रैक्टर और आपके बीच में कुछ भी ऐसा ना हो जिसके वजह से जो है वो एक दूसरे को प्रॉब्लम हो या फिर किसी भी तरह की कोई समस्या हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी, प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पॉजिटिव Builder को सब्सक्राइब कर दीजिए और किसी भी टॉपिक पे कोई भी वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में टाइप करें, हम जल्द से जल्द उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएंगे, आपके डाउट क्लियर करेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो।